हमारे youtube channel shivam tutorial में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि जितने भी बिहार इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं उनको choice filling कैसे करना है। दोस्तों, आपको बताऊंगा College का preference कैसे देना है, उसके बाद आपको कौन सा College अच्छा होगा, टेक्यूब College कौन-कौन से हैं, तो दोस्तों जिनका कम स्कोर है उनको कैसे choice filling देना है, तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में मैं देने जा रहा हूँ। दोस्तों, ये वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है, आप पेशेंस के साथ देखते रहें क्योंकि एक ही वीडियो में मैंने बहुत सारे सवाल को कवर किया है, तो वीडियो थोड़ी लंबी होगी। दोस्तों तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं choice filling की। तो दोस्तों, choice filling किसी भी अगर यूनिवर्सिटी या College में अगर आप ऑनलाइन एडमिशन लेते हैं तो College या यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको सुविधा दी जाती है कि आप अपने मनपसंद के अनुसार या अपनी सुविधा के अनुसार जो College ब्रांच आपको पसंद है वो चूज करें। तो दोस्तों, अपने सुविधा और जो पसंद है उसके अनुसार College और ब्रांच की preference वाइज सिलेक्शन प्रोसेस को choice filling कहा जाता है। दोस्तों, यानी कि आप अपने मन के अनुसार या पसंद के अनुसार आपको जो College चाहिए, ब्रांच चाहिए, उसको एक लिस्ट यानी सीरियल नंबर से आपको देना है, तो उसी को choice filling कहा जाता है। और आपको बता दें, किसी भी ऑनलाइन एडमिशन काउंसलिंग में जो मेन रोल होता है वो choice filling का होता है। दोस्तों, अगर चॉइस फिल आपका ख़राब हुआ तो आपका पक्का काउंसलिंग ख़राब होने वाला है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि चॉइस फिल करने से पहले आपको College के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानकारी होनी चाहिए। अगर आप गलत जानकारी के अभाव में आप गलत चॉइस फिल करते हो तो आपको गलत College मिलेगा और बाद में आप पछताते रहोगे। दोस्तों, आपको बता दें कि आपका यही इंजीनियरिंग का जो चार साल है वो आगे का पूरा भविष्य बनाएगा। आप यहाँ गलती करते हैं तो आप बाद में टेंशन में रहोगे कि मैंने ये गलती क्यों की। तो दोस्तों, आप वीडियो को देख लें, आपकी सारी समस्या है वो दूर हो जाएगी। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं बिहार इंजीनियरिंग के College के बारे में। दोस्तों, तो बिहार इंजीनियरिंग में जितने College हैं उनको मैंने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। दोस्तों, सबसे पहला जो पार्ट है टेक्यूब College का। तो दोस्तों, टेक्यूब College में सबसे बेस्ट College अगर बिहार का स्टेट गवर्नमेंट का होगा तो वो टेक्यूब College होगा। और हम देखते हैं रैंकिंग वाइज। तो दोस्तों, इसमें जो एम आई टी मुजफ्फरपुर है वे सबसे नंबर वन पे आता है। दोस्तों, ये सारे क्राइटेरिया में फुलफिल है। उसके बाद में नंबर टू का जो College है वो बी सी भागलपुर का है। उसके बाद दोस्तों नंबर तीन L N J P I T Chhapra, ये एक टेक्यूब College है। और आपको बता दें कि ये अपने शहर से थोड़े दूर हो जाते हैं, अपने गांव तरफ हो जाती है, तो आपको यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट को पसंद नहीं आता है। पर जब एडमिशन ले लेते हैं और जब पढ़ाई करते हैं तब आपको इसकी असलियत पता होती है। दोस्तों, उसके बाद एन सी ई चंडी की बात करें तो ये शहर से बहुत नज़दीक है, तो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट को पसंद भी आता है। और दोस्तों, L N J P I T Chhapra और एन सी चंडी का स्ट्रगल हमेशा देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि आपको छपरा मिल गया तो आप बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए, चंडी मिल गया तो बहुत ख़राब हो गए। दोस्तों बहुत ही कम का डिफरेंस दोनों कॉलेज में है। उसके बाद जो पाँचवें नंबर का कॉलेज है वो गया का है। दोस्तों यहाँ गया का जो कॉलेज है, यहाँ हॉस्टल की प्रॉब्लम है, यहाँ हॉस्टल नहीं मिलती है तो बहुत सारे बच्चे परेशान रहते हैं। दोस्तों उसके बाद डीसी दरभंगा और सातवें नंबर पर है एमसीई मोतिहारी। दोस्तों ये दोनों कॉलेज का जो प्रॉब्लम है वो आए दिन परफॉर्मेंस थोड़ी गिर गई है, तो ये दोनों का रैंकिंग नीचे चलता है। दोस्तों अगर आप स्टूडेंट अच्छे हैं तो आप टेक्यूब कॉलेज में एडमिशन लें और जो आपका पहला जो प्रेफरेंस होना चाहिए कॉलेज का वो सारे टेक्यूब कॉलेज का ही होना चाहिए। दोस्तों अगर टेक्यूब कॉलेज आपको मिलता है तो आपको कॉलेज में एक्स्ट्रा फैकल्टी मिलेंगे, एक्स्ट्रा फैसिलिटी मिलेगी, लैब आपके अच्छे होंगे, प्लेसमेंट की सुविधा होगी, ट्रेनिंग आपको अच्छे होंगे, इंटर्नशिप आपको अच्छे होंगे, तो तय है कि आपको आने वाला फ्यूचर अच्छा होगा। दोस्तों उसके बाद हम जो सेकंड क्राइटेरिया बनाए हैं कॉलेज का, उसमें आपको बता दें कि जो नॉन टेक्यूब कॉलेज हैं और लेकिन उसका जो कैंपस है वो पूरी तरह से परमानेंट है। तो दोस्तों इसमें जो सबसे पहला कॉलेज है वो बीसी बख्तियारपुर का है। दोस्तों ये पटना का जो आईआईटी का जो कैंपस था वहाँ पहले चल रहा था, तो कॉलेज का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, यहाँ प्लेसमेंट भी बहुत शानदार हो रही थी, परंतु अब ये अपने बख्तियारपुर में शिफ्ट हो चुका है अपने कैंपस में, तो यहाँ थोड़ी इसका इफेक्ट पड़ेगा। दोस्तों उसके बाद जो हम कॉलेज की बात करते हैं, उसके बाद बेगूसराय का कॉलेज है, सहरसा इंजीनियरिंग कॉलेज है, पूर्णिया कॉलेज है, उसके बाद कटिहार का है, उसके बाद सुपौल का है, सीतामढ़ी का है, सासाराम, बांका, जमुई और बीपी मंडल मधेपुरा। दोस्तों ये सारे कॉलेज अभी नॉन टेक्यूब कॉलेज हैं, परंतु सबका कैंपस परमानेंट बन चुका है। दोस्तों अगर आपको टेक्यूब कॉलेज का बाद अगर कोई प्रेफरेंस देना है तो आप परमानेंट कैंपस वाले कॉलेज को ही प्रेफरेंस में दें। दोस्तों उसके बाद में आपको बात करते हैं नॉन टेक्यूब कॉलेज, जो अभी टेक्यूब कॉलेज में यानी जिनका कैंपस टेम्पररी है, यानी कैंपस अभी बन नहीं बन नहीं पाया है और उनका जो कॉलेज है वो टेक्यूब कॉलेज में चल रहा है। तो इसमें आपको बता दें कि सबसे पहले जीईसी समस्तीपुर है, ये एमआईटी मुजफ्फरपुर में चल रही है, जीईसी गोपालगंज है, जीईसी सेवान है, जीईसी कैमूर है, उसके बाद जीईसी मधुबनी है, जीईसी वेस्ट चंपारण, जीईसी शिवहर, उसके बाद जीईसी जहानाबाद, अरवल और औरंगाबाद। दोस्तों ये सारे अभी टेक्यूब कॉलेज में चल रहे हैं और इनका कैंपस बहुत जल्द बनकर तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों तीसरे नंबर पे अगर आप प्रेफरेंस देना चाहते हैं तो आप इन सारे कॉलेज का दें, और जो चौथे नंबर का जो प्रेफरेंस रहेगा वो दोस्तों आपको जो कॉलेज का जो टेम्प्रोरी कैंपस है और अभी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक में चल रहा है। तो दोस्तों इसमें जो सबसे पहले है वो मुंगेर है, वैशाली है, नवादा है, अररिया है, खगड़िया है, किशनगंज है, बक्सर है, शिवहर, उसके बाद भोजपुर है, शेखपुरा है, उसके बाद लखीसराय है। तो दोस्तों ये सारे कॉलेज अभी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक या किसी दूसरे जगह पे चल रहे हैं। दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं ब्रांच का चयन। दोस्तों, आपको ब्रांच किस बेसिस पे चुनना चाहिए आपको मैं ये बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, ब्रांच का अगर आपको सिलेक्शन करना है तो ब्रांच आपके इंटरेस्ट के अनुसार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपको इंटरेस्ट नहीं है, हम ये ब्रांच ले लिए, तो दोस्तों उस स्थिति में आप स्टार्टिंग में कुछ दिन पढ़ लेते हो और बाद में फिर आपको बैक लगने लगते हैं, आपको पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। दोस्तों तो आपको बता दें कि आप किसी दूसरे का कॉपी न करें। दोस्तों अगर घोड़े के साथ मेढक भी नाल ठुकवाने जा रहा है तो आप कहानी जानते ही होंगे कि वो वहाँ पे मेढक की मौत हो सकती है। तो दोस्तों वही है कि आप किसी दूसरे को देखकर आप कि वो सी एस सी ले रहा है तो हम क्यों ना लें। दोस्तों जिससे जो ब्रांच इंटरेस्ट हो और जिससे जो ब्रांच चल सके वही ब्रांच को आपको चूज करना चाहिए। दोस्तों उसके बाद एक और है जॉब स्कोप के बारे में। दोस्तों तो ब्रांच ऐसे होने चाहिए कि जिसमें जॉब स्कोप ज़्यादा हो। तो दोस्तों बिहार के लगभग सभी ब्रांच अभी चल रहे हैं जो लगभग ठीक ठाक हैं, यहाँ फालतू वाले ब्रांच नहीं दिए गए हैं। तो जैसे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की यहाँ पढ़ाई हो रही है, उसके बाद electrical and electronics engineering, civil engineering, mechanical engineering, C S C और I T engineering, उसके बाद में लेदर टेक्नोलॉजी, उसके बाद ई सी ब्रांच की पढ़ाई यहाँ अभी हो रही है कॉलेज में। तो दोस्तों मैं कि सी एस सी और I T वाले को बताऊंगा कि आप सी एस सी लेना चाहते हैं तो अगर आप में काबिलियत है, आप टैलेंटेड हैं, मेहनत करना जानते हैं तो ही आप C S C I T branch choose करें, अदरवाइज आपको बहुत परेशानी होगी। दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं चॉइस फिल करने का जो तरीका है, यानी कि जो आधार है, किस आधार पे चॉइस फिल होता है। दोस्तों मैंने टोटल पांच क्राइटेरिया बनाया है, जिसमें college selective, branch selective, branch और कॉलेज बोथ सेलेक्टिव, उसके बाद फ्रेंड्स, ब्रदर्स या जीएफ टुगेदर है, उसके बाद होम डिस्ट्रिक्ट कॉलेज। तो दोस्तों टोटल पांच प्रीफरेंस है, मैं बारी बारी से सबको आपको डिस्कस करता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कॉलेज सेलेक्टिव स्टूडेंट, यानी कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको ब्रांच से कोई मतलब नहीं होता, वो चाहते हैं कि टॉप के दो तीन कॉलेज से हमें कोई भी ब्रांच मिल जाए तो चलेगा। तो दोस्तों स्पेसिफाई कॉलेज चाहिए, यानी कि आपको टॉप सेवन जो कॉलेज है टेक्यूब, उसमें आप चाहते हैं कि हमें कोई ब्रांच मिल जाए तो आपको किस तरह से चॉइस फिल करना है। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो चाहते हैं कि हमें कोई इस कॉलेज में, जैसे एम आई टी है, भागलपुर है, L N J P I T Chhapra है, चंडी है, इसमें से कोई ब्रांच हमें मिल जाए तो आपको बता दें कि आप उस कॉलेज में जितने भी ब्रांच है, आप, आपको इंटरेस्ट है, अगर आप सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल तीन ब्रांच ही लेना चाहते हैं तो आप सारे कॉलेज में तीन तीन ब्रांच का प्रेफरेंस दे दें, आपको मिल जाएगी। दोस्तों आपको चॉइस मैक्सिमम देना है, ऐसा नहीं कि आप एक चॉइस दे दिए कि मुझे ये मिलेगा तो मिलेगा। तो दोस्तों उस स्थिति में आपको कॉलेज नहीं भी मिल सकता है। चॉइस आप मैक्सिमम देने की कोशिश करें, चॉइस के लिए कोई लिमिट नहीं होती है। दोस्तों उसके बाद है branch selective student. Branch selective student, जैसे कि कोई स्टूडेंट हैं उनको स्पेसिफाई ब्रांच लेना है, जैसे कि हमें चाहिए कि हमें सी एस सी ब्रांच ही चाहिए। तो दोस्तों अब सी एस सी ब्रांच चाहिए तो आपको कॉलेज तो अच्छे नहीं मिल रहे हैं, तो हमें क्या करना चाहिए। तो दोस्तों आपको इस तरह से चॉइस देना है कि जितने भी सी एस सी ब्रांच वाले कॉलेज हैं, जो टेक्यूब से लेके नॉन टेक्यूब, तो दोस्तों टॉप लेवल से लेके नीचे लेवल तक के जितने भी टेक्यूब कॉलेज हैं और नॉन टेक्यूब कॉलेज हैं, उन सारे में सी एस सी ब्रांच आपको चूज कर लेना है। तो दोस्तों जैसे ही आपका मार्क्स उस रैंक के लेवल पे आएगा तो आपको वो कॉलेज आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों सारे प्रोसेस कंप्यूटराइज होती है, तो वहाँ पे जैसे ही आपका कट ऑफ उस लेवल पे आएगा तो आपको कॉलेज इजीली अलॉट हो जाएगा। दोस्तों चॉइस मैक्सिमम दे, क्योंकि कभी-कभी आपको कट ऑफ के उतार चढ़ाव के कारण प्रॉब्लम हो जाती है। दोस्तों उसके बाद बात करते हैं कॉलेज और ब्रांच दोनों। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनको चाहिए कि नहीं मुझे एम आई टी में सिविल ब्रांच ही चाहिए। दोस्तों तो उस स्थिति में आपको बता दें कि ये जो Choice filling की क्राइटेरिया है वो बहुत मुश्किल हो जाती है, क्योंकि बहुत कम ऐसा चांस रहता है कि आप जो चाहो वो मिल जाए। दोस्तों तो यहाँ पे आपको मैं बताऊँगा कि कम से कम आपको दो तीन चॉइस ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि इस स्थिति में बहुत मुश्किल होता है। दोस्तों जैसे कि आपका मार्क्स 90 परसेंटाइल है, अगर आप ओबीसी के स्टूडेंट हैं, आपको चाहिए कि मुझे सी एस सी ब्रांच यहाँ मिल जाए एम आई टी मुजफ्फरपुर में, तो दोस्तों वहाँ पे बहुत ज़्यादा चांस है कि आपको मिल जाएगा। और अगर उससे थोड़ा कम जाता है, अगर आपको कट ऑफ थोड़ा हाई हो जाता है तो उस स्थिति में नहीं मिलेगा, तो आप वहाँ पे गड़बड़ हो जाएगा। तो दोस्तों आप चॉइस में दो या तीन चॉइस ज़रूर दें, दो या तीन टॉप का दो या तीन कॉलेज का सी एस सी ब्रांच ज़रूर दे दें, ताकि आपको जो कॉलेज मिलने में कोई परेशानी ना हो। दोस्तों उसके बाद आपको बता दें कि बहुत सारे लोग चाहते हैं कि हम भाई बहन हैं दोनों साथ में एडमिशन ले लें, या बहुत सारे हैं दोस्त हैं तो चाहते हैं साथ में एडमिशन ले लें, या किन्हीं का जीएफ होगा तो चाहेंगे कि हम दोनों साथ ही में ही एडमिशन ले लें। तो दोस्तों आपको बता दें कि वैसे स्टूडेंट जिनका भाई बहन या दोस्त के साथ एडमिशन लेना चाहते हैं सेम कॉलेज में, तो उस कंडीशन में आपको अगर मार्क्स में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है तो आपको अगर कैटेगरी भी दोनों का सेम है तो आपको आराम से कॉलेज मिल जाएगा। आप दोनों सेम चॉइस ही दें, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों उसके बाद अगर आपको मार्क्स में ज़्यादा का डिफरेंस हो जाता है, कैटेगरी वाइज में डिफरेंस हो जाता है, तो उस कंडीशन में जिनका स्कोर कम होगा तो उसी को अनुसार आपको ज़्यादा स्कोर वाले को Choice filling करना होगा। जैसे आप किसी के भाई हैं तो और आपकी बहन है तो आप दोनों एडमिशन लेना चाहते हैं, तो जिनका ज़्यादा स्कोर है उनको कम वाले के साथ ही चॉइस फिल करना, यानी दोनों को सेम चॉइस देना है। तो दोस्तों उस स्थिति में आपको कॉलेज इजीली मिल जाएगा। दोस्तों उसके बाद बात करते हैं होम डिस्ट्रिक्ट College के बारे में। दोस्तों बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं वो चाहते हैं कि हमें होम डिस्ट्रिक्ट का ही College मिल जाए। तो दोस्तों आपको बता दें कि जिनका होम डिस्ट्रिक्ट का College अच्छा है और उनके अच्छे मार्क्स आए हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ले सकते हैं। जैसे किसी स्टूडेंट को 85 परसेंटाइल स्कोर है और वो चाहता है कि हमें बीसी भागलपुर मिल जाए और उन्हीं भागलपुर में ही उनका घर है, तो दोस्तों आराम से आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम तब होती है जब अच्छे मार्क्स लाकर आप लो College लेते हैं। जैसे किसी का 80 परसेंटाइल स्कोर है और वो चाहता है कि हमें पूर्णिया सहरसा उनका घर है और चाहते हैं कि हमें वही College मिल जाए, तो दोस्तों उस स्थिति में बहुत दिक्कत हो जाती है और आप अच्छे स्टूडेंट होकर भी लो College में एडमिशन ले लेते हो और फिर अच्छे College का सीट खाली रह जाता है तो वहाँ कम स्कोर वाले को एडमिशन मिल जाता है। दोस्तों तो इससे आपकी कैरियर पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। दोस्तों आप अब बड़े हो गए हैं, आपको अपने ज़िंदगी के बारे में खुद सोचना है। आप थोड़ी सी सुविधा के लिए अगर आप होम डिस्ट्रिक्ट में अच्छे नंबर लेकर College ले लेते हो तो इससे आपको ही परेशानी होने वाली है। अगर आपका स्कोर अच्छा है तो आप अच्छे College में एडमिशन ले, मैं यही सजेस्ट करूंगा। दोस्तों मैं एक सीनियर होने के नाते आपको ये सारी बातें बता रहा हूँ, बाकी फॉलो करना ना करना सब आपकी हाथ में है, आपको जो समझ आता है वो आप कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद आपको बता दें कि जिनका स्कोर कम है उनको अगर वो डिस्ट्रिक्ट College लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं, उनके साथ भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं Choice filling में आपको बता रहे हैं कि मैक्सिमम College को ऑप्शन दे सकते हैं, मैक्सिमम College के मैक्सिमम ब्रांच को ऑप्शन दे सकते हैं, इसमें कोई लिमिटेशन नहीं होता है। दोस्तों आपको बता दें Choice filling में पहले टेक्यूब College का ही चॉइस दें जो अच्छे College है, उसके बाद धीरे धीरे रैंकिंग के हिसाब से लो College का ऑप्शन देना चाहिए। दोस्तों उसके बाद जिनका स्कोर 60 से कम है उन्हें टेक्यूब मिलने का चांस कम जाता है, तो फिर आप टेक्यूब College का चॉइस दे दें, ऊपर में टेक्यूब College दें और नीचे में फिर नॉन टेक्यूब College को चॉइस फिल करें। दोस्तों जिनका 40 परसेंटाइल उससे कम स्कोर है तो आपको बता दें कि सबसे पहले का जो चॉइस है वो टेक्यूब College का दे और उसके बाद आप नॉन टेक्यूब जिनका कैंपस परमानेंट बन चुका है और उसके बाद अगर जो कैंपस परमानेंट नहीं बना है और अभी टेक्यूब में चल रहा है उसका चॉइस थर्ड नंबर पर दें। दोस्तों आपको बता दें कि आपको चॉइस जब फिल होता है तो चॉइस लॉक करने से पहले ही चॉइस को एडिट कर सकते हैं। अगर आपको preference में ऊपर नीचे करना है तो आप चॉइस लॉक करने से पहले ही कर लें। अगर चॉइस एक बार लॉक हो गया उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते हैं। दोस्तों तो मुझे लगता है कि मैंने आपको Choice filling से रिलेटेड सारी बातें समझा समझा दी है। अगर नहीं समझ में आया तो आप ज़रूर कमेंट करें, अगर कोई भी परेशानी हो तो आप कमेंट करें और अगर समझ में आ गया हो तो ज़रूर हमें कमेंट कर बताएं।
और दोस्तों बात है लो स्कोर वाले को, तो दोस्तों जिनका स्कोर लो है उनको मन में डाउट होगा कि मेरा 10 परसेंटाइल है, इसको College मिलेगा नहीं मिलेगा, मेरा 20 परसेंटाइल स्कोर है, College मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों सारे स्टूडेंट को College मिलेगा, ये 100% गारंटी है। दोस्तों सारे को College मिलना तय है। बात है कि आपको वेट करना होगा। दोस्तों आपको थर्ड राउंड या मॉपअप राउंड तक वेट करना होगा। बहुत सारे स्टूडेंट को फर्स्ट राउंड या सेकंड राउंड में ही मिल जाएगा, लेकिन बहुत सारे कम स्कोर वाले को मॉपअप में भी College मिलेगा। तो दोस्तों आपको धैर्य रखना होगा और धैर्य के साथ आपको काम करना होगा। दोस्तों उसके बाद आपको बता दें कि मैंने आपको पूरी तरह से एडमिशन का बेस बना दिया है। जैसे कि मैंने आपको अभी टोटल 17 इंजीनियरिंग College जो टेक्यूब और नॉन टेक्यूब हैं उनको मैंने College रिव्यू दे दिया हूँ। उसके बाद टोटल जितने बिहार के इंजीनियरिंग College हैं उनका लिस्ट मैं बता चुका हूँ, जिसमें कैपेसिटी ब्रांच कितनी है, हॉस्टल की कैपेसिटी कितनी है, कैंपस अभी कहाँ चल रहा है, ये सारी जानकारी मैं दे चुका हूँ। दोस्तों डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियो मैं बना चुका हूँ। एयर गैप जिनका है उनको सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है उनका वीडियो मैं बना चुका हूँ। मेडिकल सर्टिफिकेट के लिए वीडियो बना चुका हूँ। आज मैं Choice filling का भी वीडियो बना दिया दोस्तों। उसके बाद सीट डिटेल और एडमिशन प्रोसेस से भी वीडियो बना चुका हूँ। तो दोस्तों आपको लगभग सारी जानकारी मैं दे चुका हूँ। दोस्तों ये सारे वीडियो हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, आप प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करना चाहिए आपको, ताकि आपको थोड़ी सी 10 मिनट का वीडियो अगर छूटने से आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप वीडियो को ज़रूर देखें। दोस्तों इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि मुझे Choice filling करने में परेशानी हो रही है कि मुझे कौन-कौन सा College देना चाहिए, इतने स्कोर पे कौन सा College मिल सकता है, तो दोस्तों आप व्हाट्सएप कर दें, मैं सबको रिप्लाई कर दूंगा। कृपया कॉल ना करें। कॉल करने में मुझे भी परेशानी होती है क्योंकि मुझे भी बहुत सारे काम करने होते हैं, पढ़ाई भी करनी होती है। तो दोस्तों आप कॉल ना करें, मैसेज कर दें, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। दोस्तों अब हम बात करते हैं, सैंपल मैं दिखाता हूँ किस तरह से Choice filling किया जाता है। दोस्तों इस Choice filling एक स्टूडेंट का है, मैंने पिछले साल ही किया था। तो दोस्तों आपको बता दें कि इनका 80 परसेंटाइल स्कोर आया था और इनको Choice filling किया था। तो दोस्तों ये ओबीसी के स्टूडेंट थे, इनका सबसे पहले इनको 3 ब्रांच में इंटरेस्ट, इंटरेस्ट था, जिसमें इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल। बोल रहे थे कि मुझे कोई भी ब्रांच मिल जाए तो चलेगा। तो दोस्तों इनका तीन तीन ब्रांच मैंने सबसे पहले एमआईटी मुजफ्फरपुर का तीनों ब्रांच दे दिया। उसके बाद बीसी भागलपुर का इलेक्ट्रिकल, सिविल और जो मैकेनिकल ब्रांच है तीनों दे दिए। उसके बाद L N J P I T Chhapra का इलेक्ट्रिकल, सिविल और मैकेनिकल तीनों ब्रांच दे दिए। दोस्तों इनका चांस था कि एमआईटी और मुजफ्फरपुर में और भागलपुर में नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इनको एमआईटी और मुजफ्फरपुर नहीं मिला, भागलपुर भी नहीं मिला, और जैसे ही इनका छपरा का ऑप्शन आया तो छपरा में इनको इलेक्ट्रिकल्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग मिल गया। तो दोस्तों preference ऐसा ही होना चाहिए, जैसे हमें सीएससी ब्रांच लेना है तो हम एमआईटी का सीएससी दे दिए, बीसी भागलपुर का सीएससी ब्रांच दे दिए, उसके बाद में नीचे L N J P I T Chhapra का सीएससी ब्रांच दे दिए। तो दोस्तों preference वाइज ऐसे ही College को चूज करना है ताकि आपको कॉलेज आसानी से अलॉट हो जाए। दोस्तों उसके बाद में भी नीचे मैंने लगभग बहुत सारे कॉलेज का ऑप्शन दिया था, परंतु इनका फर्स्ट राउंड में ही आपको L N J P I T Chhapra college मिल गया और इन्होंने एडमिशन ले लिया। तो दोस्तों ये चॉइस फिल करने का प्रेफरेंस वाइज था। तो आशा करते हैं आपको बहुत सारी बातें समझ में आई होगी। अगर इसके बावजूद भी आपको मन में कोई डाउट हो जाता है तो आप ज़रूर कमेंट करें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you.